मिशन बंगाल को फतह करने के लिए बीजेपी नेताओं के बंगाल दौरे का सिलसिला जारी है। आज बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी बंगाल के दौरे पर हैं। पश्चिम बंगाल में पैर जमाने की कोशिश में लगे ओवैसी को रैली करने की इजाजत क्यों नहीं मिली? कहां टीएमसी कार्यकर्ताओं पर फायरिंग हुई? बीजेपी कार्यकर्ता पुलिस से क्यों भिड़ गए? और ममता आज स्कूटी से यात्रा क्यों करने जा रही? पश्चिम बंगाल से जुड़ी सभी अहम खबरें देखते हैं top nine battle of Bengal में।
बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा आज पश्चिम बंगाल में हैं। नड्डा कोलकाता में लोख्यो सोनार बंगाल कार्यक्रम का शुभारंभ करेंगे। वो इस दौरे में बंगाल के लिए चुनावी घोषणा पत्र तैयार करने के अभियान की भी शुरुआत करेंगे और एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। बीजेपी अध्यक्ष बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के आवास और संग्रहालय जाकर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। बंगाल में चुनावी हिंसा का दौर जारी है। पश्चिम मिदनापुर में फायरिंग में टीएमसी के तीन कार्यकर्ता घायल हो गए। हमले के दौरान इन पर बम भी फेंके गए। हमलावरों को पकड़ा नहीं गया है, लेकिन टीएमसी ने इसके लिए बीजेपी को जिम्मेदार ठहरा दिया है। तेल की बढ़ती कीमतों के विरोध में ममता आज हाजरा से नबाना तक स्कूटी से यात्रा करेंगी। ममता ने कहा है कि इस बार बंगाल के नतीजों से तय होगा कि दिल्ली में बीजेपी रहेगी या नहीं। ममता ने अपने भतीजे के परिवार को परेशान करने का आरोप लगाया है और कहा है कि ये लोग तेईस साल की एक युवती को कोयला चोर साबित करने में जुटे हैं। ए I am I am के असदुद्दीन ओवैसी आज बंगाल में रैली करेंगे। ओवैसी की रैली कोलकाता में दोपहर डेढ़ बजे है, लेकिन अभी तक उन्हें परमिशन नहीं मिली है। ओवैसी जहां रैली करने जा रहे हैं वो अभिषेक बनर्जी के संसदीय क्षेत्र में आता है। Cricketer Manoj Tiwary टीएमसी में गए तो पूर्व क्रिकेटर अशोक डिंडा बीजेपी में शामिल हो गए हैं। डिंडा कोलकाता में एक कार्यक्रम के दौरान बीजेपी में शामिल हुए। केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो और पार्टी के सांसद अर्जुन सिंह भी इस दौरान मौजूद रहे। नॉर्थ चौबीस परगना में बीजेपी के कार्यकर्ता पुलिस से भिड़ गए। बीजेपी की परिवर्तन रैली के दौरान ये झड़प हुई। झड़प में कुछ लोग घायल हो गए। पुलिस वालों को भी चोटें आई हैं। यात्रा में कैलाश विजयवर्गीय भी शामिल थे। बीजेपी ने पुलिस पर यात्रा को रोकने का आरोप लगाया है। विजयवर्गीय ने कहा है कि परिवर्तन यात्रा के जोश, उत्साह और जज्बे ने ममता की नींद उड़ा दी है। ड्रग केस में राकेश सिंह की गिरफ्तारी के बाद बंगाल की राजनीति में तूफान खड़ा हो गया है। ममता सरकार के नगर विकास मंत्री फरहाद हाकिम ने राकेश से संबंधों पर सफाई दी है कि वे राकेश सिंह के बारे में कुछ नहीं जानते। हाकिम ने कहा है कि मैं इतना ही जानता हूं कि पिछले चुनाव में वो मेरे खिलाफ खड़ा था। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ ने कहा है कि प्रदेश के लोग राज्य में शांतिपूर्वक और भयमुक्त चुनाव चाहते हैं। दार्जिलिंग में एक कार्यक्रम में पहुंचे धनखड़ ने कहा कि राज्य के संवैधानिक प्रमुख होने के नाते उन पर भी जिम्मेदारियां हैं। राज्यपाल ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि इस बार बिना हिंसा के चुनाव संपन्न होगा। ईस्ट वर्धमान में बम मिलने से सनसनी फैल गई। दुर्गापुर के सीआईडी बम निरोधक दस्ते ने बमों को निष्क्रिय किया। बमों को डांगापारा में एक कब्रिस्तान के पास खेतों में छिपाकर रखा गया था। सूचना मिलते ही पुलिस ने इलाके को घेर लिया। छानबीन में बैग से चौदह बम बरामद किए गए। तृणमूल और बीजेपी एक दूसरे पर हिंसा की साजिश का आरोप लगा रहे हैं।